अब इसे ऐसे प्रेस करके देखिए, हमारा ढोकला बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और spongy बना है।
अब आप देख सकते हैं
कितने ज़्यादा सॉफ्ट और इनकी जालियाँ क्लियर नज़र आ रही हैं। तो हमने आपको दी है हलवाई स्टाइल ढोकले की recipe. उम्मीद है कि आप जब इसे ट्राई करेंगे तो आपके भी बिल्कुल ऐसे ही परफेक्ट ढोकले बनकर तैयार ढोकले जूसेस में लबालब हो चुके हैं।
हमारे होंगे।
ये ढोकले इस खट्टे मीठे सिरप के अंदर इतने ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं, जब आप इन्हें खाएंगे तो ये मुंह में मेल्ट होंगे। तो आप
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका FoodzLife में।
ढोकला बनाने के लिए हम एक कप बेसन ले लेंगे। बेसन आप कोई भी ले सकते हैं, बारीक या मोटा, कैसा भी। ढोकले का बैटर तैयार करने के पहले हम बेसन को छान लेंगे। ऐसे छलनी में आप छान लीजिए या फिर आटा चालने वाली छन्नी में भी छान सकते हैं। इसे छान लेने से बेसन के अंदर एयर डेवलप हो जाएगी और जो थोड़े बहुत लम्स होते हैं वो इससे रिमूव हो जाएंगे। बेसन हमारा छन चुका है और अब हम इसके अंदर कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच चीनी ऐड कर लेंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच नमक ऐड कर लेंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर नहीं ऐड करना चाहते तो मत ऐड कीजिए। और जितना बेसन था उतना ही हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे, यानी कि एक कप बेसन के लिए एक कप पानी। तो इसमें हम पहले थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसका एक लम्स फ्री बैटर तैयार कर लेंगे। तो कोई विस्कर ले लीजिए या फिर स्पून की मदद से इसे ऐसे फेंट सकते हैं। आप अपने हाथों की मदद से भी इसे फेंट सकते हैं, इससे और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। बाकी बचा हुआ पानी ऐड करके इसका एक लम्स फ्री बैटर तैयार कर लेंगे। इसे अच्छे से फेंटिएगा, जितना अच्छा आप बैटर को फेंटेंगे उतने ही अच्छे रिजल्ट आपको ढोकले के अंदर मिलेंगे। तो इसे बेसन को फेंटते टाइम आपको एक और इम्पॉर्टेंट बात का ध्यान रखना है, बेसन को एक ही दिशा में फेंटिएगा। जिस साइड आप शुरू करते हैं उसी दिशा में फेंटिएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं इसमें साइड साइड में बबल्स आ गए हैं, यानी कि फर्मेंट होना शुरू हो गया है। इसे ढक कर हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। उसके बाद देखते हैं, जब तक हमारा बेसन रेस्ट करेगा तब तक हम बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। हम एक केक टिन ले लेंगे या फिर घर में पड़ा हुआ कोई भी ऐसे चौड़ा बर्तन ले लीजिए, ऊपर से थोड़ा सा उठा हुआ हो, और इसके अंदर हम पूरे ऊपर से नीचे तक तेल ग्रीस कर लेंगे। इसकी साइड्स में भी तेल लगाना मत भूलिएगा, क्योंकि जब इसे डिमोल्ड करेंगे तो ईजिली निकल आएगा। ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि स्क्वायर केक टिन में ही आपका ढोकला स्टीम हो सकता है। आप घर में पड़ी हुई कोई गोल थाली ले लीजिए, राउंड बर्तन में भी आप ढोकला स्टीम कर सकते हैं। अब हम स्टीम कैसे करेंगे ढोकले को, इस तरीके की कोई कढ़ाई ले लीजिए। ढोकला स्टीमर भी आता है, लेकिन सभी के पास ढोकला स्टीमर नहीं होता, तो इस तरीके की कढ़ाई लीजिए, उसके अंदर दो ग्लास पानी डालिए और ऐसे ही कटोरी ले लीजिए गोल, जिसके अंदर आप पानी भर दीजिए और सेंटर में रखिए। इसके ऊपर ढोकले का मोल्ड आप रखिए और ढककर पका लीजिए। इसके अलावा आप इस तरीके का वायर रैक ले सकते हैं। तो आज हम आपको ढोकला स्टीम करके दिखाएंगे इस वायर रैक के साथ कढ़ाई के अंदर। कढ़ाई को ढक देंगे और इसके अंदर स्टीम बनने देंगे। इसकी आंच को मीडियम रख लेंगे। और अब देख लेते हैं ढोकले का बैटर रेस्ट कर चुका है।
और ये अच्छे से फूलने लग गया है। अब वापस से हम बैटर को उसी दिशा में फेंटेंगे जैसा कि हम पहले फेंट रहे थे। बेसन को अच्छे से फेंट लेने के बाद हम इसके अंदर फर्मेंटेशन के लिए एक चौथाई छोटा चम्मच बेकिंग सोडा ऐड करेंगे, जिसे हम खाने का सोडा या मीठा सोडा भी बोलते हैं। आप इसकी जगह पर एक छोटा चम्मच इनो भी ऐड कर सकते हैं। अब ये बेकिंग सोडा को एक्टिवेट करने के लिए हम इसके अंदर टाटरी यानी कि सिट्रिक एसिड ऐड करेंगे, जिसे हम नींबू का सत या फिर नींबू का फूल भी बोलते हैं। इससे ढोकले में टेस्ट बहुत अच्छा आता है, खट्टा सा, और इसके साथ ही साथ ये बैटर को फर्मेंट होने में भी हेल्प करेगा। ये हम आधी छोटी चम्मच के करीब ऐड करेंगे। ढोकले बनने के बाद उनमें मॉइस्चर बना रहे, इसके लिए हम इसमें एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे, एक बड़ा चम्मच यानी कि बीस एम एल के करीब। अब इसे वापस से हम सेम डायरेक्शन में फेंट लेंगे। तेल और ये बाकी की चीज़ें ऐड करने से ढोकले में जाली बहुत अच्छी पड़ती है। थोड़ी देर में आप देखेंगे दोनों चीज़ें रिएक्ट होकर ऐसे फूलने लग गई हैं। बैटर ऊपर तक आ गया है, राइज हो रहा है। इसके अंदर शुगर पड़ी है, शुगर भी मदद करती है बैटर को फर्मेंट होने में, बेकिंग सोडा की हेल्प करती है बैटर को और फुलाने में। अब आप देख सकते हैं इसका साइज़ डबल और ट्रिपल हो गया है। और बस ये इसी पॉइंट पे हम ढोकले के बैटर को मोल्ड के अंदर डालेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ऐसी पोरिंग होनी चाहिए, ना ही पतली और ना ही थिक। तो अब हम इसे मोल्ड के अंदर शिफ्ट कर लेते हैं। वही केक टिन लेंगे और अगर आप किसी थाली में बना रहे हैं तो आप थाली को अच्छे से ग्रीस कर लीजिए, उसके बाद मोल्ड में ये बैटर पोर कर लीजिए। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट बात, इस बैटर को हमें टैप नहीं करना है। इसे टैप करेंगे तो इसके अंदर जो हवा भरी हमने वो निकल जाएगी। और अब हम इसे स्टीमर की तरफ ले चलते हैं। हमारा स्टीमर तैयार है और अब हम इसके अंदर इसे प्लेस कर देंगे और ढक कर पकाएंगे इसे 15 से 20 मिनट के लिए। इसको मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और 20 मिनट तक हम इसे पकने देंगे। बेफिक्र होकर आप बैठ जाइए, गैस की आंच को मीडियम रखिएगा। आप 15 मिनट के बाद एक बार और चेक कर सकते हैं। 20 मिनट बीत चुके हैं इस ढोकले को पकते हुए और अब हम चेक कर लेते हैं। कोई टूथपिक ले लीजिए या फिर नाइफ़ या फिर स्पून और सेंटर में ऐसे इंसर्ट कीजिए। ढोकले का बैटर साइड से जल्दी पक जाता है और सेंटर का देर में पकता है, इसलिए हम सेंटर में डालकर चेक करते हैं। तो अगर ये क्लीन निकल आता है, इस पर कुछ भी लगा नहीं रह गया, तो आप समझ जाइए कि आपके ढोकले का बैटर एकदम पक चुका है, परफेक्टली डन हो चुका है। आप इसकी साइड्स को भी चेक कर सकते हैं और ये एकदम क्लीन है। और अब हम क्या करेंगे, इसे ठंडा होने देंगे 10 मिनट के लिए, उसके बाद ही हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो जब तक हमारा ये ढोकला ठंडा होता है तब तक हम बाकी की एक और प्रिपरेशन कर लेते हैं। हम इसके लिए सॉस बनाएंगे। तो एक छोटा चम्मच तेल गरम कर लेंगे, रिफाइंड ऑयल है ये, और इसके अंदर कुछ तड़के के मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि राई। ये बारीक वाली राई है जिससे हम सांभर को तड़का देते हैं, तो ये एक छोटा चम्मच है। उसके बाद हम इसके अंदर कुछ करी लीव्स ऐड करेंगे, करी पत्ते या फिर मीठी नीम बोलते हैं इसे। और अब इसके अंदर हम कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे, ऐसे लंबाई में कटे हुए टुकड़े ऐड करेंगे बड़े बड़े। और उसके बाद इसे भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए मीडियम आंच पे ही।
जैसे ही ये तड़के के मसाले थोड़े से चटकने लग जाएंगे, हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। जी हाँ, हम इसके अंदर डेढ़ कप पानी ऐड करेंगे। ये जूस का काम करेगा और स्वीट एंड सोर जूस बनाने वाले हैं हम, यानी कि खट्टा मीठा जूस। तो इसके अंदर जितना अच्छा आप मॉइस्चर चाहते हैं ढोकले में, उतना पानी ऐड कीजिए। तो यहाँ पर हम दो से ढाई चम्मच चीनी ऐड करेंगे और एक चौथाई छोटा चम्मच नमक या फिर स्वाद के अनुसार, और आधी छोटे चम्मच सिट्रिक एसिड, जिसे हम साट्री बोलते हैं। ये खट्टा फ्लेवर होता है इसका, जिससे आपके ढोकले खट्टे मीठे बनेंगे। ये सभी चीज़ें ऐड करने से आपके ढोकले में बिल्कुल मार्केट जैसा फ्लेवर और टेस्ट आएगा। अगर आपके पास साट्री या सिट्रिक एसिड नहीं है तो आप नींबू का रस ऐड कर सकते हैं यहाँ पर। और अब हम इसकी शुगर को डिज़ोल्व होने देंगे। तीन से चार बॉयल आने के बाद हम इसकी गैस की आंच को बंद कर लेंगे और इसे हल्का सा गुनगुना आने तक ठंडा होने देंगे। इसे बहुत ज़्यादा गर्म हम ढोकले के ऊपर नहीं पोर कर सकते हैं, तो इसे हल्का सा इसका टेम्परेचर कूल डाउन होने देंगे। इधर हमारे ढोकले का जो केक है ये ठंडा हो चुका है और अब हम इसे डिमोल्ड करेंगे। डिमोल्ड करने के पहले आप कोई शार्प नाइफ लीजिए, इसकी एजेस को पहले रिलीज़ कर लीजिए। कभी कभी ये चिपकी रह जाती है और ढोकला आसानी से निकलता नहीं है। इसे ऊपर से थोड़ा टैप कीजिए और ये आसानी से निकल आएगा। और अब हम इसके पीसेस कट करेंगे। अब आप ये कैसे चेक करेंगे कि आपका ढोकला spongy बना है या नहीं? आप इसे ऐसे प्रेस करके देखिए, हमारा ढोकला बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और spongy बना है। अब इसके टुकड़े कट कर लेंगे अपने मनपसंद आकार में, छोटे या बड़े, स्क्वायर शेप देंगे इसको। अब ये सारे पीसेस को हम असेंबल करेंगे किसी केक टिन में या फिर किसी भी बर्तन में जो थोड़ा डीप हो। और अब आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा सॉफ्ट और इनकी जालियाँ क्लियर नज़र आ रही हैं। जब इनके अंदर जूसेस जाएंगे तो ये जालियाँ और ज़्यादा खुलकर नज़र आएंगी। तो यहाँ पर सारे पीसेस असेंबल कर लिए हैं और जो अब हमने जूस तैयार किया है ये थोड़ा सा गुनगुना रह गया है। और अब हम इसे पोर करेंगे ढोकले के पीसेस के ऊपर इस तरीके से। तो हमने आपको दी है हलवाई स्टाइल ढोकले की recipe. उम्मीद है कि आप जब इसे ट्राई करेंगे तो आपके भी बिल्कुल ऐसे ही परफेक्ट ढोकले बनकर तैयार होंगे। यहाँ पर हमारे ढोकले जूसेस में लबालब हो चुके हैं। ये ढोकले इस खट्टे मीठे सिरप के अंदर इतने ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं, जब आप इन्हें खाएंगे तो ये मुंह में मेल्ट होंगे। तो आप इन्हें सर्व कर सकते हैं किसी हरी चटनी या फिर मीठी चटनी के साथ। जो tomato sauce and green chilli sauce आती है ना, उसके साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इन्हें गार्निश भी कर सकते हैं ताज़े नारियल की शेविंग्स के साथ या फिर हरे धनिया की पत्ती के साथ। वैसे तो ये ढोकले बिल्कुल परफेक्ट है सर्व करने के लिए। जब आप इसे घर पर तैयार करेंगे तो आप streetfood का मज़ा घर पर ले पाएंगे। टेस्टी ढोकले की recipe आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर वीडियो अच्छी लगी है, काम की लगी है, तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा इसे अपने दोस्तों के साथ और अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ। अगर हमारे साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे फेसबुक पेज को लाइक एंड फॉलो कर सकते हैं। मिलेंगे किसी ऐसे ही नए वीडियो के साथ। Till then bye and take care. Thank you for watching. Have a great day.